शनीवार के दिन इस जगह पर रख दें साथ लाल मिर्च, रोडपती भी होंगे करोडपती दोस्तों, जीवन सुक दुख की धूप छाव से भरा है, कभी ये पलड़ा भारी होता है, तो कभी वो चुनोतियों के दवाब से कई मौके पर लोग तूट जाते हैं, वो महशूस करते हैं कि जितने समस्याइं सामने हैं, उनका वो मुकाबला नहीं कर पाएंगे कई मरतवा लोग सोचने लगते हैं कि वो दुनिया के सबसे कम नशीब इनसान है, लेकिन ऐसे जीवन की समस्याओं से हारना नहीं चाहिए, ब्रत आदि तथा धार्मिक संकल्प पूजा पाथ, कुछ उपाएं आपको मुश्कलों से बाहर निकाल सकते हैं दोस्तों, कई बार छोटी छोटी चीजे जो हमारे नजरों के सामने होती है, और जिने हम रोज़ाना इस्तिमाल करते हैं, वो चीजे हमें समस्याओं से निजात दिला सकती है, लेकिन हमें इन उपाएं के बारे में पता नहीं होता, असल में बिना जादा पैसे खर्च किये रोज घर में उपयोग होने वाली चीजों से हम अपने जिंदगी से कई दुखों को दूर कर सकते हैं ऐसे ही कुछ उपाय आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों हम सभी अपने खाने में लाल मिर्च का इस्तमाल जरूर करते हैं मिर्च हमारे खाने का स्वात बढ़ा देती है, लाल मिर्च सिर्फ रसोई घर में नहीं बलकि परिसानें से मुक्ति दिलाने के लिए भी इस्तिमाल की जाती है, लाल मिर्च के उपाय करके कई लोग समस्याओं से निजात पा लेते हैं इन उपायों से आप अठके फसे पैसे निकलवा सकते हैं सत्रों को परास्त कर सकते हैं दोस्तों अगर खुब परिस्रम करने के बाद भी सफलता नहीं मिल पा रही तो आप लाल मिर्च के ये उपाय जरूर अजमाईएगा ये आपकी समस्याओं को हमेशा के लिए जिन्दगे से दूर कर देंगे दोस्तों कई बार हमारा ऐसे सत्रों से पाला पड़ता है जो होते तो अपने ही हैं परंत इर्षा और जलन के कारण हमारे कटर दूस्मन बन जाते हैं मुह पर मिठी बात करते हैं और पीठ पीठे बुराई इनकी नकरात्मकता का अशर हमारे कारियों पर परता है और दिन्चर्या पर परता है नुक्षान आधी होने लगता है ऐसे बिरोधियों से पीठा छुडाने के लिए लाल मिर्च का ये उपाए जरूर अजमाए दोस्तो पांच की संख्या में लाल सुखी मिर्च ले और दुस्मनों का नाम लेते हुए अपने सिर से पांच बार घड़ी के सुई जैसे घूमती है वैशे ही आप घूमाए यानि की उल्टी दिशा में घूमाए और घर से बाहर कही और टोके नहीं फिर वापस आते समें पीछे मुड़ कर न देखें ये उपाए भले ही आपको साधा सिंपल लगे लेकिन है बड़ा असरदार ये उपाय आपके जीवन शे हमेशा के लिए सत्रों को नाम मिटा देगा, उन्हें पराश्त कर देगा दोस्तो लाल मिर्च अनेक प्रकार की समस्याँ से मुक्ति दिलाने में काम आती है अगर आप किशी इंटर्विव पर या फिर किशी शुब कार के लिए अगर बाहर जा रहें तो घर की देहलेज पर आप पांच लाल मिर्च रख दें और घर से निकलते समय उन्हें लांख कर कदम आगे बढ़ाएं हर कार में आपको सफलता मिलेगी दोस्तों अगर आपके कारियों में लगातार बाधाई आ रही तो ये उपाई जरूर कीजेगा सनिवार की रात को शोने से पहले किशी गलास या फिर कटोरी में पानी ले लें उस पानी में सूखी लाल मिर्च के 21 बीज डाल दें और उस गलास की कटोरी को सोते समय अपने शिरहाने में रख दें सुब़ा उठने के बाद उस बरतन को उठा कर अपने उपर से साथ बार उल्टा बार लें यानि की बाएं हास से लेकर जिस तरह घड़ी की सुई घूमती है उसी दिशा में उल्टी दिशा में घूमा लें फिर पानी को घर से दूर जाकर पानी को फेंक दें बाहर बीना पीछे मुड़े घर चले आएं इससे आपके उपर च्छाई नकरात्मकता दूर हो जाएगी मन आपका संत हो जाएगा द्रिश्ट कौन शकरात्मक बनेगा और कारियों में सफलता मिलने लगेगी और बिगन बाधाएं आने बंध हो जाएगे दोस्तों जिन्दगी में सबसे बड़ी समश्या जादातर जो होती है वो दरसल धनकी होती है अगर आपको पैसों के किलत सता रही धन हाथ में नहीं टिकता तो ऐसे में ये उपाए जिरूर अजमाईएगा दोस्तों साथ लाल मिर्च को किसी साप कपड़े में बांध कर ले और माता लक्ष्मी का नाम जपते हूँ उसे अपने धन की स्थान पर रख दें आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं होगी रोरपती भी बन जाएंगे करोपती पैसे से हमेशा तिजोरी और आपका खजाना भ दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपके बिरोधी या सत्रु केवल आपके पीछे अपित बुरी बाते ही नहीं कहते हैं बलकि उनके किये कराये के कारण आपको तकलीफे उठानी पड़ रही है तो ऐसे में किशी शनिवार की शाम को पांच लाल मिर्च लें साथ में दोस्तों अब ये आप अपने दुस्मन का नाम लेते हुए फिर जिस किसी के उपर आपको शक है उसने आपके उपर जो टोना टोटका किया है तो ऐसे में उसका नाम लेते हुए अपने सिर से या फिर पीडित के सिर से साथ बार उल्टा घुमा लें फिर घर से बाहर ले ज तो उसका असर खत्म हो जाएगा आपकी सारी परेशानी दूर हो जाएगी दोस्तों लाल मिर्च का ये अद्बुत उपाए न केवल आपकी जीवन को बेहतर बनाता है बलकि जीवन में धन सम्मझी समस्चाओं को भी दूर कर देता है शनीवार के दिन आप एक छोटा सा काम ज काले मिर्च ले ले एक नीवू ले ले और आप जो आम की टेहनी यعنिकी आम की पत्ते होते हैं आप उसे ले ले और एक काले धागे में बांध कर आप अपने मुख दरवाजे पर आप बांधे दोस्तों ऐसा करने से आपकी घर में निगवेटी जो आती है वह दूर हो जाएगी, कभी निगवेटी नहीं आएगी और सनिदेव की कृपा बरसेगी शनी महराज की किरपा से आपके घर में आंधनी दुगनी हो जाएगी भागवान सनी की किरपा से जो भी कष्ट यफि परिशानिया हो दूर हो जाएगी और माता लक्ष्मी कृपा से धन आने के स्तरोत बढ़ जाएंगे दोस्तो अगर नजदीक के कोई शनी मंदीर है तो लाल मिर्च के आप 21 जो लाल मिर्च साबूत है आप लाल मिर्च लेके आकर और आप शनी देव के चणों के पास रख दें सरसों का तेलक सहित दोस्तो ऐसा करने से आपके घर से गरीबी कोशो दूर हो जाएगी शुक्षंबर्दी बढ़ेगी कभी भी धन की कमी नहीं होगी दोस्तो आप लाल मिर्च ले ले जितने संख्या में मर्जी उतने संख्या में ले ले और ले जाकर सनी देव के चणों के पास रख दें या फिर आपके पास कहीं आसपास नजदीक सनी मंदिर नहीं है तो फिर आप शनी जी का नाम लेते हुए अपने धन की स्थान पर रख दें कभी भी आपकी तुजरी पैसों से खाली नहीं रहेगी हमेशा भरी रहेगी दोस्तों एक सिंपल सा उपाय और करें क्या करें जितने सत्रू हो उतने सत्रू का नाम लेकर आप यानि की लाल मिर्च के दाने ले ले और सरसों का तेल ले आप मिला ले नज़्दीक अगर कोई सनी मंदिर है तो ले जाकर सनी मंदिर के चरणों के पास इसे यानि की डाल दें ये फिर पीपल के बिर्च में डाल दें ऐसा करने से शारी परेशानी खत्म हो जाएगी अगर आपको लगते हैं कि बहुत शारे शत्रों परेशान करें किशे किसी तरह से आपके राष्टे में अर्चने आ रही है तो आप पांच लाल मिर्च ले और किशी चवराही पर चले जाएं साम के समय और फिर आप चारों दिसाओं में एक एक लाल मिर्च फेक दें पांच में लाल मिर्च आप शारी परेशानी को नाम लेते हुए उपर आश्मान की तरह फेक दें और वापस चले आएं आपकी परिशानी तुरंत खत्म हो जाएगी और सारी परिशान्य खत्म हो जाएगी इसका असर बहुत जल्द देखने को मिलता है तो दोस्तों लाल मिर्ष का ये अध्भूत उपाय ज़रूर कीजेगा दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर बनता है दोस्तों को शेर जरूर कर दीजेगा शेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा कमेंट में लिखेगा जै सन्देव, जै मालक्ष्मी